विवस्थाओं को सजवात यह हैं कि अब धनुष यग्या प्रारंबु होने वाला हैं सदानन जी महराज जनक जी से कहते हैं कि महामुनि विश्वा मेतर जी के साथ में दो जो राजपुतर आए हैं उन्हें ले करके इस यग्या मंड़प में बुलाया जाए दोनों राजपुतरों को ले करके आए जितने लोग भी बैटे हुए थे सबा में सब चौकने लगे देखके अरे चौक गए कि ये दो राजपुमार इतने बड़े-बड़े महारती सूर बिर आए हैं बाला ये धनूस से इनसे नहीं तूटेगा तो ये छोटा बच्चा क्या धनूस को तोड़ेगा परंतो देखिये कि सूरिय भगवान देखने में छोटे लगते हैं परंतो उनके तेज को कोई शहन नहीं कर पाता है अशुरों का संभार किये कितने पापियों को तार दिये और राम जी भी हमारी तो शूरिय बनसी ही हैं जो अशुर लोग भी उसमें पता रहे थे बेश बदल के उन्हों ने देखा तो राम जी को देखते ही उनको अपना काल नजर आने लगा अरे अब तो मेरा काल मंडरा रहा है और जो भगत लोग थे उनको भगवान के रूप में दिखने लगे और जो जनकपुर वासी थे उनको अपने रिष्टदार नजर आने लगे और जितने लोग भी इस पंडाल में बैटे हुए थे सब अलग अलग भाओं से जिसका बाव जैसा था वैसे प्रभू उनको दिखने लगे अब बाबा गोश्वामी तुलसीदाशी महराज ने सोचा इतने सारे लोग बैटे हैं इस पंडाल में इतने सारे लोगों के बारे में यदि लिखना प्रारंब करूँगा तो मेरा बहुत समय लग जाएगा किसके किसके बारे में लिखू कितना लिखू इसलिए है जितने लोग बैटे हैं ना सब को ले करके बाबा सब के मती को ले करके बाबा एक चौपाई लिखते हैं एक ही चौपाई लिखे जाकी रही भावना जैसी तबोरते देखी जाकी रही भावना जैसी तबोरते देखी जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरते देखी जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरते देखी जाकी रही भावना जैसी जाकी रही भावना जैसे प्रभु मूरत देखी तिन तैसे जो जिस भाव में प्रभु को देख रहा था उसी भाव में प्रभु उनको दिख रहे थे इसलिए बाबा ने एकी चौपाई लिखा जाकी रही भावना जैसे प्रभु मूरत देखी तिन तैसे सभी मंचों से उचा मंच बनाए प्रभू को बैठने के लिए ताकि मेरे भगवान बैठें तो सभी लोग उनका दर्शन कर सके जनक जी महराज कहिते हैं अब मेरे प्रतिग्या को सभी को सुना दीजिए बोले बंदी बचनवर सुनहु सकल मही पाल ही राजाओं आपके भूजाओं का बल चंद्रमा है यह शीव जी का पिनाक राहू है और कितना कठोर है आप सब इससे विदित हैं रामर जैसे और बाड़ा सुर जैसे बंदन करके चले गए इस परसी भी नहीं किये और यह पिनाक कितना कठोर है आप जानते हैं जो इस बरी सभा में रखा गया है आप मेंसे किसी ने अगर इस धनुस को तोर दियां तो तीनों लोक में उनकी जैजैकार होगी और हमारी जनक जी की पुत्री किशोरी जू उनके गले में जैमाल पहनाएंगे उनकी किल्त बढ़ेगी तिनों लोक में जैजैकार होगी अब सुचिए जैसे ही इतना सुने राजा महराजा अब सोचने लगे अरे यह धनुस हमसे तूटे उनसे ना तूटे सब यही सोच रही थे एक दूसरे के बारे में धनुस किसी से न तूटे मुझसे तूटे अब एक एक करके धनुस के पास जाने लगे उठाने धनुस उठाते गए धनुस तो तिल का तार तक नहीं हुआ धनुस हीला तक नहीं यारे धनुस तूटेगा कैसे जब सभी राजा महराजा हार गए धनुस को हीला तक नहीं सके प्रतंचा तक नहीं चराए तब जनक जी महराज को ग्रोध आया और कहने लेगे कि हे सभासत बस करिए हे दीप दीप के राजा महराजा देवता तो देवता हैं देव धनुस नरनाग खग किननर सभी लोग इस सभा में पधार हैं यहां तक असूर लोग भी इस सभा में पधार हैं बेश बदल के राख्चत भी आएं हैं और धनुस की बात तोरने की बात चोड़ो किसी में उतने सामर्थ नहीं है जो इस धनुस पे प्रतंचा तक चड़ा सके और मैं चनक कहता हूं बंद करो अपना ये नाटक अब मुझे पता चले गया कि इस सभा में इस प्रीथवी पे कोई बीर नहीं है ये प्रीथवी बीरों से रही तहें मेरी पुत्री का भी वा हो ना हो मैं कर भी क्या सकता हूं अगर मैं अपने प्रतिक्या को छोल देता हूं तो मेरा सारा पुन्य नश्ट हो जाएगा मेरी पुत्री का भी वा हो ना हो आप लोग हम कर भी क्या सकते हैं अगर मुझे पता होता कि ये प्रीथवी बीरों से रहीत है इस प्रीथवी पे कोई बीर नहीं है तो मैं ये प्रतिक्या कदाप भी नहीं लेता जनक जी महराज के इस करनावी बचन को सुन करके सारे जनक पुरवासी नेतर में अस्त्रु धार बर लिये दुख में प्रवेश कर गए सबी लोग हमारी किशोरी जीव के तरफ देखने लगे अगर हमारी किशोरी जीव का भी बाह ना हुआ तो कैसा लगेगा जनक जी महराज जैसे ही आवेश में आ करके बोलना प्रारंब कियां लक्षमर भीया कहता है जनक जी महराज आप ऐसे अनुचित बानी बोले रहे हैं यह बिलकुल शोभा नहीं देता यह ठीक नहीं है जनक जी महराज इस सवा में एक भी रगुवन सी बैटे होंगे न तो आपके इस कठुर भचन को सहन नहीं कर पाएंगे